नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि ये जो टूल बार है और ये जो Ribbon Bar है, Ribbon Bar को किस तरह से हाइड करते हैं और किस तरह से उसको एक्सपेंड करते हैं। जैसे कि यहाँ पे हाइड करने के लिए अगर मैं राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पे Minimize the Ribbon आ रहा है, ठीक है। तो अगर इसको हम क्लिक कर रहे हैं तो देखिए क्या हो गया, बीच से Ribbon Bar जो है चला गया, ठीक है। तो Ribbon Bar चला गया। अगर आप यहाँ पे होम बटन पे क्लिक करेंगे तो Ribbon Bar का जो ऑप्शन Show होगा, ठीक है। लेकिन अगर यहीं पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए Ribbon Bar का ऑप्शन चला गया यहाँ से। तो ठीक है, जो भी आप जिसमें भी जाएंगे, रिव्यू में जाएंगे, व्यू में जाएंगे, तो उसका जो है Ribbon Bar उस टाइम के लिए अपेयर होगा। लेकिन क्या होगा, जब भी आप यहाँ पे प्रेस करोगे तो वो Ribbon Bar चला गया, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, अगर यहाँ पे हम फिर से राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके यहाँ पे Minimize the Ribbon Bar में क्लिक किया हुआ है, तो अगर इसको मैं प्रेस किया तो देखिए ऑटोमेटिक जो है Ribbon Bar आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से अभी कभी-कभी होता है कि इस तरह से नहीं दिखता है, तो ये जो है ऑटोमेटिक जो है हाइड हो गया है और इस तरह से Show करेंगे। फिर से मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे अगर राइट क्लिक करते हैं Minimize the Ribbon Bar then तो चला गया, मिनिमाइज हो गया, ठीक है। तो अभी जो है ऑप्शन जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद ही आएगा, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक वो चला जाएगा, हाइड हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या करें, यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे चला गया। और दूसरा तरीका क्या है कि इसको जो है हाइड करने का और अनहाइड करने का, मेरे पास यहाँ ऑन स्क्रीन कीबोर्ड है, मैं यहाँ से आके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इसको किस तरह से करते हैं, जैसे कि यहाँ पे कंट्रोल में प्रेस करूँगा, ठीक है, कंट्रोल प्लस एफ वन एक साथ अगर प्रेस करते हैं तो देखिए ऑटोमेटिक जो है Ribbon Bar हाइड हो गया है, ठीक है। अगर फिर से वापस इसको Ribbon Bar को विजुअल करना है, लाना है, तो उसके लिए फिर से करेंगे कंट्रोल, कंट्रोल प्लस एफ वन हम लोग कर प्रेस करेंगे तो देखिए ऑटोमेटिक जो है Ribbon Bar आ गया है, ठीक है। तो इस तरह से कभी-कभी होता है कि मतलब कि आपके स्क्रीन में Ribbon Bar गायब हो जाएगा, फिर सोचता हूँ कि किस तरह से आएगा। वो आने में के लिए बस एक ही कंसेप्ट है, कंट्रोल प्लस एफ वन आप प्रेस कीजिए, देखिए हाइड हो गया। अगर फिर से दोबारा लाना है तो कंट्रोल प्लस एफ वन, तो ऑटोमेटिक जो है Ribbon Bar अपियर हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। देख रहे थे क्या क्या Minimize the Ribbon Bar, इसको मैं कंट्रोल प्लस एफ वन से किया फर्स्ट मेथड, और दूसरा क्या था इसको लाने का, अगर दूसरा क्या था, यहाँ पे जो है राइट क्लिक करके Minimize the Ribbon Bar करेंगे तो यहाँ पे जो है ये चला जा रहा है। और दूसरा क्या है, इसको फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे ओके किया तो यहाँ से रिबन जो है आ गया, ठीक है। ये रिबन जो है इसके ऊपर में आ गया, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा किस तरह से रिबन को हाइड करते हैं और Show करते हैं, ठीक है। हाइड करने का दो तरीका, एक जो है आप यहाँ पे जाके Minimize Ribbon Bar और Show Ribbon Bar, ठीक है, एक हो गया। और दूसरा क्या था, कंट्रोल Control plus F one control plus F one से हाइड होता है। फिर से अगर कंट्रोल प्लस एफ़ वन किए तो ये जो है अपियर हो जाएगा रिबन बार, ठीक है। तो बस इतना ही इस वीडियो में, ठीक है। नेक्स्ट मिलते हैं आपको नया वीडियो के साथ। Thank you.